Hello friends, tricks for all students में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट के सेकंड लेक्चर को देखेंगे। फर्स्ट लेक्चर में हमने कई सारी बातें की थी, लेकिन आज सेकंड लेक्चर में हम मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट से संबंधित इन्होंने कई सारे विचार अपने व्यक्त किए हैं, कई सारी बातों को लेकर, तो इनके विचारों को हम समझेंगे। तो कई सारे टॉपिक्स को हम आज के इस लेक्चर में देखेंगे। प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहना, इंपॉर्टेंट वीडियो है, अगर आप देखेंगे पूरा तभी आपको सारी बातें क्लियर होंगी। तो आज हमारा सबसे पहला जो टॉपिक है वो ये है कि मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट के शिक्षा पर दिए गए विचार, यानी कि जो मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट हैं उन्होंने शिक्षा को लेकर क्या बातें कही हैं। स्पेशली वो नारीवादी रही हैं तो वो वुमेंस की बात करती हैं। यहाँ पे आपको वुमेंस के कॉन्टेक्स्ट में थोड़ा ध्यान देना है, ठीक है। तो मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट हम डायरेक्टली पढ़ रहे हैं। मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट ने अपनी पुस्तक a vindication of the rights of the women में शिक्षा पर अपने विचारों पर प्रकाश डाला। मैरी ने ब्रिटेन में मध्यम वर्गीय महिलाओं की शिक्षा के लिए काफ़ी कार्य किया। इस पुस्तक में एक माँ की भावनाओं को दिखाया गया है, जिसमें वह अपनी बेटियों को बचपन से ही उन्हें कैसा व्यवहार करना है, कैसे अपना जीवन निर्वाह करना है, कब, कहाँ और कैसे व्यवहार करना आदि शुरू से ही जो उन्हें सिखाने का प्रयत्न करती है। एक माँ केवल अपनी पुत्रियों को उनका ध्यान केवल परिवार को किस तरह चलाया जाना चाहिए यह सिखाना चाहती है। देखिए दोस्तों, मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट ने कई सारी किताबें लिखी थी, लेकिन एक किताब का नाम है, उनके द्वारा लिखी गई एक किताब है a vindication of the rights of the women. इस किताब में उन्होंने शिक्षा संबंधी विचारों पर प्रकाश डाला है, जिसमें उन्होंने एक माँ का उदाहरण दिया है। एक माँ है जो अपनी बेटियों को, जो लड़कियाँ हैं, उनको शिक्षा देती है, ठीक है, उनको teaching कर रही है, लेकिन वो शिक्षा किस तरह की दे रही है, वो परिवार को चलाने से संबंधित शिक्षा ही दे रही है। तो यहाँ पर ये सारी बातें थी, ठीक है। एक माँ है जो अपने बच्चों को, अपनी लड़कियों को स्पेशली घर परिवार चलाने संबंधित ही शिक्षा देती है। आगे आप समझते हैं, मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट का मानना था कि प्रत्येक नारी को शिक्षित अवश्य होना चाहिए, चाहे वह माँ हो, पुत्री हो या बहन हो या पत्नी हो। मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट सभी को शिक्षित व जागृत करने की पक्षपाती रही हैं। मैरी का मानना है कि प्रत्येक महिलाएं स्वयं को शिक्षित व जागृत करती हैं तो इससे आने वाली महिलाओं की पीढ़ी का भी उत्थान अवश्य होगा। तो देखिए दोस्तों, कुल मिलाकर कहा जाए सिंपल भाषा में तो जो मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट है वो महिलाओं की शिक्षा का पूरी तरह समर्थन करती हैं। वो कहती हैं चाहे माँ हो, चाहे पुत्री हो, चाहे बहन हो, किसी भी रूप में कोई स्त्री है, कोई महिला है, तो उसे शिक्षित होना चाहिए ताकि वो जागृत हो सके। और समाज का जो उत्थान है वो भी इसी में है कि महिलाएँ पढ़ी लिखी हों, वो शिक्षित हों, ठीक है, पूरी तरह समर्थन करती हैं। जो मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट है उनका मानना था कि समाज में यह गलत धारणा बनी हुई है कि महिलाएं पुरुष की संपत्ति के तौर पर देखी जाती हैं, जबकि महिलाओं से सहयोग लेने की भावना को विकसित किया जाना चाहिए।
अब मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट का मानना था कि जो महिलाएं हैं वो पुरुष की संपत्ति नहीं है। हालांकि उस समय का जो समाज था और आज का भी रूढ़िवादी जो समाज है वो ऐसा मानता है। तो इस, इस धारणा का विरोध किया मैरी वोलस्टोनक्राफ़्ट ने कि जो महिलाएं हैं वो पुरुष की संपत्ति नहीं है। हालांकि महिलाओं से एक सहयोग लेने की भावना, सहयोग लेने की भावना का मतलब एक बराबरी का स्थान देते हुए उनसे मदद मांगने की भावना रखनी चाहिए। तो यहाँ तक हमने शिक्षा के विचार को देखा, थोड़ा मतलब छोटे छोटे टॉपिक है हमारे, छोटे टॉपिक्स हैं, तो यहाँ पे क्लियर हो जाता है। शिक्षा को हमने देख लिया, शिक्षा पर विचार। अब हम बात करते हैं कि घरेलू संपत्ति को लेकर मैरी वोलस्टोनक्राफ़्ट ने क्या विचार दिए हैं। मैरी वोलस्टोनक्राफ़्ट का कहना है कि महिलाओं का संपत्ति पर कोई हक नहीं है, अर्थात भले ही वह घर में पूरे दिन काम करती है, परंतु फिर भी महिलाओं को संपत्ति के अधिकार से वंचित रखा गया है। यहाँ पे लिखा है ना, महिलाओं का संपत्ति पर कोई हक नहीं है। ये मैरी वोलस्टोनक्राफ़्ट समर्थन नहीं करी, इसका विरोध करी, ये बता रही हैं कि जो समाज है उसमें महिलाओं का संपत्ति पर कोई हक नहीं है, जो कि महिलाएं ही सब इतना मतलब घर का काम करती हैं, घर संभालती हैं, बट उनका कोई हक नहीं है समाज में, तो ये बता रही हैं। परंतु फिर भी महिलाओं को संपत्ति का कोई अधिकार नहीं है, इससे उन्हें वंचित रखा गया है। उस इसके अलावा जो परिवार है उसमें पुरुष समाज द्वारा महिलाओं के विरुद्ध घरेलू हिंसा को बढ़ावा दिया जाता है, मतलब जो डोमेस्टिक वायलेंस है उसको बढ़ावा दिया जाता है, जहां महिलाएं घर को चलाने के लिए सर्वा सर्वाधिक उत्तरदायी हैं और उनका संपत्ति पर कोई अधिकार नहीं है। तो मैरी वोलस्टोनक्राफ़्ट बताती हैं कि समाज में ऐसी स्थिति बनी हुई है जहां पर महिलाओं को प्रॉपर्टी से संबंधित कोई अधिकार नहीं मिला है। उसके बदले महिलाओं का घरों में घरेलू हिंसा द्वारा शोषण किया जाता है। यह ध्यान देने योग्य बात है कि मैरी वोलस्टोनक्राफ़्ट महिलाओं को जागृत करने पर विशेषता बल देती हैं। उनके यह विचार उनकी पहली पुस्तक thoughts on the education of women सत्रह सौ सत्तासी में देखने को मिलते हैं। तो देखिए दोस्तों, कहने का मतलब है कि मैरी वोलस्टोनक्राफ़्ट बता रही हैं कि महिलाओं का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है किसी भी परिवार में, उनके बिना परिवार नहीं चल सकता, लेकिन फिर भी उनको संपत्ति का कोई अधिकार नहीं है, ऊपर से उनके साथ डोमेस्टिक वायलेंस, घरेलू हिंसा की जाती है, तो ये बहुत ही गलत बात है। यहाँ पर वो महिलाओं की समानता का की बात करती हैं, उन्हें जागृत, महिलाओं को जागृत करने की बात करती हैं, जिस और उनकी बुक का एक नाम है, इस बुक में उन्होंने समानता से संबंधित या महिलाओं को जागृत करने से संबंधित बातें कही हैं। तो ये हो गया संपत्ति पर उनके क्या विचार थे, मैरी वोलस्टोनक्राफ़्ट के संपत्ति को लेकर क्या विचार थे। अब हम बात करते हैं कि मैरी वोलस्टोनक्राफ़्ट पर अमेरिकी क्रांति व फ्रांसीसी क्रांति का प्रभाव रहा था। तो ये इसे देख लेते हैं कि किस तरह से इनका प्रभाव रहा। उल्लेखनीय है कि विश्व में फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ नवासी में हुई, वहीं अमेरिकी क्रांति, अमेरिका की क्रांति सत्रह सौ छिहत्तर में। इन दोनों ही क्रांतियों का प्रभाव मैरी वोलस्टोनक्राफ़्ट के विचारों पर पड़ा। उनका मानना था कि महिलाओं को पुरुष के समान माना जाना चाहिए तथा उनके साथ वैसा ही व्यवहार करना चाहिए प्रत्येक क्षेत्र में जैसा पुरुष के साथ किया जाता है। महिलाओं के साथ समानता के व्यवहार पर विचार मैरी वोलस्टोनक्राफ़्ट के साथ फ्रांसीसी क्रांति का ही परिणाम रहा है। देखिए दोस्तों, कहने का मतलब है, देखो एक लेख, एक लेखिका है मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट। अब उन्हीं के, उन्होंने जो फ्रांसीसी क्रांति हुई थी और जो अमेरिकी क्रांति हुई थी, तो अमेरिकी क्रांति और फ्रांसीसी क्रांति से बहुत ज़्यादा प्रेरणा ली थी उन्होंने। उनका जो प्रभाव है उनके लेखन में इन दोनों ही क्रांतियों का जो प्रभाव है वो स्पष्ट तौर पर दिखाई देता है और इसी के चलते उन्होंने महिलाओं की समानता पर बहुत ज़्यादा जोर दिया था। ठीक है, उन महिला मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट का मानना था कि महिलाओं को वैसे ही समानता मिलनी चाहिए जैसे कि हर क्षेत्र में पुरुष को मिल, मिलती है। मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट जितना फ्रांसीसी क्रांति से प्रभावित होकर लिखती हैं, उतना ही प्रभाव उनकी लेखन शैली में अमेरिकी क्रांति का भी दिखाई देता है। सिंपल है। अमेरिकी क्रांति जहां वर्ग भेद को समाप्त करने की बात कर की गई है अमेरिकी अमेरिका की क्रांति में, वहीं साथ साथ महिलाओं की समानता की भी बात की गई है। अमेरिकी क्रांति के श्वेत पत्र में भी, श्वेत पत्र इसे आप एक संविधान भी कह सकते हैं, तो अमेरिका की क्रांति में एक के एक श्वेत पत्र में भी कहा गया है कि ईश्वर ने सब मनुष्यों को समान बनाया है, अर्थात ईश्वर ने महिलाओं व पुरुषों दोनों को भी समान बनाया है, इसलिए महिलाओं को पुरुषों के समान ही सभी अधिकार दिए जाने चाहिए। तो अमेरिका की क्रांति में समानता की बात की गई थी, इससे वो काफ़ी प्रभावित थी मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट। इन क्रांतियों में मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट, इन क्रांतियों ने मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट के महिलाओं को जागृत करने करने, उनको पुरुषों के समान मानने, घरेलू संपत्ति में बराबरी और महिलाओं को शिक्षित करने जैसे विचारों को आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित किया। देखो दोस्तों, ये जो क्रांतियां थी, इन क्रांतियों ने मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट को प्रेरित किया कि वो महिलाओं की समानता पर कई बातें लिखें या कई विचार अपने व्यक्त करें। तो इन क्रांतियों से उन्हें प्रेरणा सी मिली कि वो खुलकर सामने आए और महिलाओं की बराबरी की और उन्हें शिक्षा देने की बात करें। मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट के द्वारा बर्क की आलोचना। अब ये क्या है, बर्फ नहीं होगा, सॉरी दोस्तों, बर्क होगा, यहाँ पे मिस्टेक है। बर्क बर्क जिनको एक रूढ़िवादी विचारक के तौर पर जाना जाता है, उन्होंने अपने रूढ़िवादी विचारों में फ्रांसीसी क्रांति की आलोचना की। इसके प्रति उत्तर में मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट ने एडमंड बर्क की फ्रांस में क्रांति पर प्रतिबिंब में फ्रांसीसी क्रांति की राजनीति रूप से राजनीतिक रूप से रूढ़िवादी आलोचना की, जिसने उन्हें रातों रात प्रसिद्ध कर दिया। मैरी ने बर्क के लेखन पर आलोचना लिखने में ही कई महीने लगा दिए। मैरी ने फ्रांसीसी क्रांति के बारे में कहते हुए बताया कि हमारे विश्व को अब तक आशीर्वाद देने की तुलना में अधिक पुण्य और खुशी प्राप्त करने का एक शानदार मौका फ्रांसीसी क्रांति को कहा। देखिए दोस्तों, मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट ने एक एडमंड बर्क एक विचारक थे जिन्होंने फ्रांस की क्रांति की निंदा की थी, ठीक है, इन्होंने इसकी बुराई की थी। अब मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट ने इनकी आलोचना की, इनकी आलोचना पर उन, उन्होंने कई बातें लिखी और कई महीने लगा दिए इनके ऊपर। एडमंड एडमंड बर्क के विचारों के विरोध में इन्होंने कई सारी बातें लिखी और इन्हीं के चलते जब जैसे मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट ने बर्क की जो आलोचना की, उसके चलते मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट और भी ज़्यादा प्रसिद्ध हुई। तो यहाँ पर ये जो आलोचना है वो इसीलिए बताई जा जा रही है ताकि आपको पता चल सके कि मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट ने एक विचारक है जिन्होंने फ्रांस की क्रांति का का विरोध किया था, उसकी आलोचना की थी, तो उन उनकी इन्होंने आलोचना की उन विचारक उस विचारक की, और इससे उनको काफ़ी प्रसिद्धि भी मिली। तो यहाँ तक हमने बात कर ली, यहाँ पे फ्रांसीसी क्रांति, अमेरिका की क्रांति का क्या प्रभाव पड़ा था। अब हम बात करते हैं, इसी में अगला टॉपिक है मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट का मत है कि महिलाओं में अनेक विशेषताएं होती हैं। कंफ्यूज मत होइए दोस्तों, अभी हमने छोटे छोटे टॉपिक हैं। अभी हमने शिक्षा पर देखा कि मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट ने शिक्षा को लेकर कई सारी बातें की, संपत्ति को लेकर कई सारी बातें की, और ये जो क्रांतियाँ हुई थी फ्रांसीसी और अमेरिकी क्रांति, इसका भी महिलाओं मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट के ऊपर काफ़ी प्रभाव था। अब हम बात करते हैं और कुछ और विचार हैं मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट के, इसको थोड़ा सा देखते हैं। मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट का मत था कि महिलाओं को पुरुषों के समान मानने के लिए उनके पास अनेक तर्क भी थे, जहां उन्होंने समझाने का प्रयास किया कि किसी भी तरह से महिलाओं को पुरुषों से कमतर नहीं आंकना चाहिए, क्योंकि महिलाएं किसी भी तरह से पुरुषों से कम नहीं हैं, बल्कि उनमें कुछ विशेषताएं पाई जाती हैं। तो मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट ने कई सारी ऐसी बातें बताई जिसके कारण वो बताना चाहती थी कि महिला और पुरुष दोनों में बिल्कुल अंतर नहीं है, दोनों असमान नहीं है, दोनों को हमें कम नहीं समझना चाहिए, बल्कि बराबरी का स्थान देना चाहिए। यहाँ पर मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट आगे समझाती हैं, बताती हैं कि मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट का मानना है कि पुरुष शारीरिक रूप से ज़्यादा शक्तिशाली हो सकते हैं, परंतु विवेक से तर्क में महिलाएं पुरुषों के बिल्कुल समान हैं। पुरुष का शारीरिक रूप से बलशाली होना केवल जैविक अंतर है, जबकि महिलाओं को पुरुष से हीन मान लेना एक गलत अवधारणा है जो कि पुरुष समाज के द्वारा उत्पन्न की गई है। इसलिए इसलिए मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट का मानना है कि भले ही महिलाएं पुरुषों से शक्ति में कमतर है, यानी कि कम है, परंतु तर्क शैली में विचार, सोच और आत्मबल की शक्ति महिलाओं में भी पुरुषों के समान ही पाई जाती है। इसलिए महिलाओं को पुरुषों के समान ही सभी अधिकार मिलने चाहिए। अब देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट बता रही हैं कि जो महिलाएं हैं, जो पुरुष हैं, दोनों में अंतर अगर है तो वो जैविक अंतर है। जैविक अंतर आप समझ रहे हैं, जैविक अंतर का मतलब है कि प्राकृतिक रूप से कुछ अंतर है, जैसे कि शारीरिक अंतर है, शारीरिक बनावट अलग है, ठीक है, तो जैविक अंग अलग है, तो ये अंतर है, मतलब ये बायोलो बायोलॉजिकल है, इसे बदला भी नहीं जा सकता, ठीक है, और प्रकृति ने ऐसा बनाया है, तो ये थोड़ा बहुत अंतर है। लेकिन जो सम जो विवेक हो गया, दिमाग हो गया, कहते हैं कि जो पुरुष है वो ज़्यादा ज़्यादा विवेकशील है, पहले ऐसा माना जाता था ना, तो ये उसी बात का खंडन कर रही हैं। ये कह रही हैं कि सिर्फ जैविक अंतर है दोनों में, बाकी हर आधार पर स्त्री पुरुष, महिला पुरुष दोनों समान हैं, ठीक है, चाहे वो दिमाग के स्तर पर हो चाहे दूसरे स्तर पर हो, दोनों में अने दोनों में समानता है। और ये जो कमजोरी जो की जो अवधारणा उत्पन्न की गई है, ये पुरुषों के द्वारा उत्पन्न की गई है, ठीक है, महिलाएं कमजोर नहीं हैं, ये सारी बातें उन्होंने की।
तो यहाँ पे अब हम बात करते हैं कि महिलाओं, मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट की नारीवादी विचारों का अध्ययन। देखिए दोस्तों, कुल मिलाकर कहा जाए ना, ये सारे विचार एक दूसरे दूसरे से जुड़े हुए हैं, इन्हें बस छोटे छोटे सब टॉपिक्स में बांट दिया गया है। यह ये सब एक दूसरे से जुड़े हुए ही हैं। मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट को उदारवादी नारीवादी विचारक के रूप में जाना जाता है। मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट को पहली नारीवादी विचारक के तौर पर जाना जाता है। मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट ने अपने लेखन शैली में महिलाओं के लिए एक उन्नत जीवन की कल्पना की थी। मैरी का मानना था कि महिलाओं को भी समान अधिकार, स्वतंत्रता, न्याय दिलाए जाने चाहिए जो कि पुरुषों को प्राप्त हैं, क्योंकि मूलतः महिलाएं भी मानव हैं। तो यहाँ पे मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट यही कह रही हैं कि जो महिलाएं हैं उन्हें भी स्वतंत्रता, न्याय बिल्कुल समान दिए जाने चाहिए जैसे कि पुरुषों को मिला हुआ है। मानव की श्रेणियों में केवल पुरुषों को सक्षम मानना आधा सच है, इसलिए पुरुषों के साथ साथ महिलाओं को मानव का भाग माना जाना चाहिए। मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट का मानना था कि यदि महिलाओं को शिक्षित कर दिया जाए तो राजनीतिक रूप में और सामाजिक रूप में लैंगिक भेदभाव को समाप्त किया जा सकता है। अब देखिए दोस्तों, मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट इस बात पर बल देती हैं कि जो मानव है वो स्त्री भी है, वो पुरुष भी है, तो जब दोनों ही मानव है, दोनों ही इंसान है, तो दोनों को बराबर का अधिकार मिलना चाहिए। और यहाँ पर वो एक सलाह भी देती हैं, वो बताती हैं कि अगर महिलाओं को शिक्षित कर दिया जाएगा ना, तो महिलाओं के साथ जो असमानता होती है वो समाप्त हो जाएगी। जो लैंगिक, जो सेक्सुअल जो भेदभाव है, जो जेंडर के बेस पर जो भेदभाव है, ये खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम यहीं पर स्टॉप करते हैं। Lecture 2 में हमने काफ़ी बातों को जाना। एक बार आप इसे थोड़ा सा एक बार दोबारा हो सके तो देख लें ताकि आप सारी बातों को कंक्लूड कर सकें। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ इसका Lecture थर्ड भी देख लेना, सारे के सारे लेक्चर्स एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। Thank you. Comment में अपना फीडबैक जरूर दें, ठीक है।